Hello guys, welcome back to the channel. तो आज अपने पास है Bajaj Platina 110। ये बाइक बजाज की सबसे ज़्यादा बिकने वाली बाइक में से है। उसकी वजह क्या है वो भी मैं बता दूंगा। उससे पहले एक काम कीजिए, आप लोग बेल आइकॉन दबा दीजिए, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन आए एंड जो भी लेटेस्ट वीडियो आएगी आप लोग को पता चल जाएगा। तो अपने सामने दो शेड हैं, एक ये रेड वाला है एंड एक है जो आपका है ब्लैक वाला। तो दोनों देख लो, दो लुक में एक ब्लू भी आता है, तो आपका जो सा शेड पसंद हो वो ले सकते हैं। तो बाइक की बात की जाए तो सामने से देखोगे तो यहाँ पे जो है इंडिकेशन इसमें हैलोजन दिए गए हैं, साथ में ही जो इसकी हेडलाइट है वो भी आपको हैलोजन तो मिलती है, साथ में एलईडी टचअप दिया गया है जो कि नाइट मोड में काफ़ी अच्छी लगती है। अब चलते हैं इसके साइड से देखते हैं क्या है। तो साइड में देखोगे ना तो सेम कोई भी अपडेट नहीं दिया गया है, सेम जैसे प्लेटिना आपको मिलती थी अभी तक वैसे ही आई है, कोई चेंजेस नहीं है। लेकिन एक चेंज दिया गया है, जो व्हील है वो नहीं डाले गए हैं इसमें, यानी कि न्यू व्हील्स हैं, 17 इंचेस के आगे भी हैं एंड बैक में भी हैं। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। साथ में ही ट्यूबलेस व्हील, alloy wheel मिल जाता है, जो कि अब दिक्कत देने वाला नहीं है, आप लोग को कोई भी टेंशन नहीं, कहीं भी जा सकते हो। एंटी स्किड मिलता है सस्पेंशन आगे आपका जो देखोगे तो इसमें डिस्क वाला नहीं है ये, तो एंटी स्किड दिया जाता है, जिससे आप कॉम्बो होता है, यानी कि आप आगे भी लगाओगे तो बैक वाला भी लगेगा, या तो आपकी बाइक स्लिप बहुत कम होने के चांसेस हो जाते हैं। इंजन की बात की जाएगी तो 110 सीसी इंजन मिल जाता है आपको इसमें, जो कि काफ़ी डिसेंट इंजन है, काफ़ी लोड उठा सकता है। बाइक आपकी बनाई गई है लोड के लिए। तो प्लेटिना की बैजिंग मिल जाती है, सभी आप गोल्डन टच पर दिया होता है, जो काफ़ी अच्छा शेड मुझे अच्छा लगा ब्लैक वाला, एंड जो ये फिनिशिंग दी गई है शाइनी पे। सीट हाइट की बात की जाएगी तो 807 mm, यानी कि बहुत हाई नहीं है, आप इजीली चला सकते हो इसको। साथ में ही कुशनिंग बहुत अच्छी होती है, आप 2 से 3 लोग बैठा सकते हो। बैक में देखोगे तो यहाँ पे आपको जो टेल लाइट है वो भी हेलोजन पे दी गई है, यहाँ पे एलईडी नहीं मिलती है आपको, इंडिकेशन भी साथ में ही आपको हेलोजन बल्ब पे ही मिलते हैं, जो कि मैट फिनिशिंग पे होता है, तो देखने में आपको काफ़ी अच्छा लगता है। लुक वाइज काफ़ी शाइनी एंड काफ़ी अच्छी लगती है देखने में। 110 सीसी बाइक साइड से भी देखोगे तो यहाँ पे बैक में लिखा होता है 110 कंफर्टेक, यानी कि बहुत ही कंफर्टेबल बाइक होती है ये। अब चलते हैं डैश पे। डैश देखोगे तो डिजिटल नहीं मिलता, एनालॉग मिलता है आपको, कोई चेंजेस इसमें भी नहीं है। स्पीड दिखाता है, फ्यूल दिखाता है, एंड जो लाइट आपकी हाई बीम लो बीम है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो कोई ऐसी चीज़ें इसमें नहीं दी गई, क्योंकि बाइक का बजट इतना कम है तो उस बजट के हिसाब से बाइक में काम किया गया है। यहाँ पे जो बटन और स्विचेस यूज़ किए गए हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, आप देख सकते हो। Indication, high beam, low beam and pass button भी दिया गया हुआ है। तो एक चीज़ है कि बजट में है बाइक, बहुत सस्ती बाइक है, लेकिन कोई भी ऐसी कमी बाइक में नहीं मिलेगी आपको कि आप कहो कि पैसा कम देने पे भी चीज़ ऐसी है, ऐसा कुछ नहीं है। अब बात आती है मजबूती की, तो आगे आपको जो मिलता है वो telescopic suspension मिल जाते हैं, लेकिन जो मेन चीज़ है ना उसकी है बैक की, प्लेटिना की। जो बैक सस्पेंशन हम लोग देखेंगे इसके, तो ये है डुअल शॉक। ये डुअल शॉक इसमें इसी वजह से दिए जाते हैं कि आपकी बाइक लोड उठा सके। ये बेसिकली बाइक ही इसी के लिए बनती है कि हाई mileage दे, हाई लोड उठा सके, क्योंकि भाई सबको पता है कि जो ये आदमी लेगा बाइक वो इसी काम के लिए लेगा क्योंकि उसको लोडिंग का काम होगा। तो मोस्टली mileage के लिए एंड गड्ढों वड्ढों में जाने के लिए ये बाइक लोग लेते हैं, जाकि गांव में बहुत ज़्यादा ये डिमांड में होती है। तो एक शेड आपका ये भी है प्लेटिना का, देख लो, तो दोनों शेड हैं। ब्लू यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, एक ब्लू भी आता है, तो आप लोग देख सकते हो। अब बात की जाए, सबसे ख़ास चीज़ ये है कि ये बाइक का mileage है 110 सीसी की बाइक है, आपको 70 के एम पी एल का mileage देती है आसानी से, तो mileage वाइज भी अच्छी है। फंक्शन इसमें आपको बेसिक मिलते हैं, कोई ख़ास फंक्शन नहीं मिलते हैं। हाँ, एलईडी जो लाइट है इसकी, ये जैसे ही की ऑन होती है वैसे ही एलईडी वाली जल जाती है, लेकिन जो आपके हाइलोजन है वो जब बाइक ऑन होगी तभी होगी। तो जिनको 110 सीसी लेनी है वो ले सकते हैं। बाइक का बजट भी बहुत ज़्यादा नहीं होता, ये बाइक आपको मिल जाती है 81,000 की आपको बाइक मिल जाती है, तो बहुत महंगी नहीं है। एंड जिस बजट में ये बाइक है इसके मुकाबले में मुझे नहीं लगता कोई बाइक है। इस बाइक में एक बहुत ख़ास चीज़ है, क्योंकि ये बाइक बनाई गई है लोड उठाने के लिए, तो मैं पैग इसके दिखाता हूँ तो वो काफ़ी ज़्यादा आप लोग को ना अलग दिखेंगे, काफ़ी वाइड दिखेंगे, यानी चौड़े दिखेंगे, क्योंकि आप कोई भी सामान चाहो ना तो ईज़िली इस पर जो है बांध सकते हो। देखो यहाँ पे जो है बैग वैग आपको बांधना है ना, तो बाकी जो बाइकें देखोगे उनमें ऐसा पैग नहीं मिलता, बट इसमें दिया गया है क्योंकि आप लोगों को पता है, बनाने वाली कंपनी को पता है कि ये बाइक इसी के लिए है, मोस्टली यही इसी के लिए यूज़ होने वाली है। तो ये जो मॉडल्स हैं अपने सामने, ये सब नॉन ABS हैं, बिना डिस्क के हैं। तो अब जो मॉडल आ गया है, लॉन्च हो गया, वो हो गया है डिस्क के साथ भी, तो उसका भी व्लॉग आ जाएगा। तो 110 सीसी में आपको ABS भी देखने को मिल जाएगा, जिसका व्लॉग मैं दो दिन में डाल दूंगा, अब तक हो जाएगा। एंड ये आपके सामने है 100 सीसी की बाइक प्लेटिना, यानी कि जो 110 सीसी नहीं चाहते चाहते हैं कि mileage ज़्यादा हाई हो जाए, यानी कि इसका mileage मान के चलिए 75 टू 80 मिल जाता है। इसकी भी मैं डिटेल वीडियो आपको डाल दूंगा चैनल पे, तो आप वो भी देख सकते हो। तो कंफ्यूज हो गए 110 लूँ या 100 सीसी लूँ या लूँ ABS के साथ, तो सबके व्लॉग आ जाएंगे, आप तीनों व्लॉग देखना, उसके बाद डिसाइड कीजिएगा कौन सा आपके बजट के लिए बाइक सही है और कौन से आपके काम के लिए सही होगी।